असलाम वालेकूं वेल्पम्स टू जबीन की चनर एंड डेली लाइफ आज मैं बेसन का हलवा बना लूँ जो जो के 10 मिनट में जट पर तयार हो जाएगा इसके लिए आपको ना दाल को भीगोने की जबरत है ना पीसने की जबरत है हम इसको फॉरण 10 मिनट में बनाएंगे त हम इसमें एक कप बेसन डालेंगे बेसन को चान के डालिएगा मैंने बैबर चना वापी सबात दिया एक कप बेसन में हम 2-3 खाने के चम्मस सूजी डालेंगे और इसको हम लो मीडियम हीट पे 5-10 मिनट के लिए अच्छी तरह भूनेंगे बेसन के निशानी यह है कि बेसन क अपना और यह अपना ओएल रिलीस करतीगा और यह एक लिक्विटी फर्म में आजाएगा जब बेसन ढहिं जाए और और आइल सेपरेट हो जाए तो हम इसमें दो से तीन खाने के चम्मस दूट डालेंगे और यह बहुत ही एहन स्टैप इसको छोड़ने निए इससे एक तंसे फोम बनेगा और जाल बनेगा जिसकी वज़ा से हमारा हलवा फूब अच्छा दाना दाता है जब इसमें पूब अच्छा सा जाल बन जाए तो इसमें हम आदे कप्से लेके 3-4 कप तक पर हम इसमें शकर डालेंगे और शकर डालके इसको 2-3 मिन भूनेंगे ताकि शकर अच्छी तरह करमलाइज हो जाए अगर आप जोफ़ा जाता है तो आप 3-4 कप क शकर इसमें डाल सकते हैं और इसको 2-3 मिन भूने के बाद हम इसमें एक कप्से लेके सवा कप तक पामी डालेंगे एक कप्से कबाने नहीं लेकर ना को हलवा फ्रूप हो जाए और सवा कप्से जाता भी नहीं डालना और भी डालते हैं इसको अच्छी तरह भूं देखेंगे कि ये हल्बा समिखने लगाने तो इसका मतलब है कि हमारा हुआ अच्छी तरह भूं जाए और कडाई को चुछ हो देते हैं इसके अंदेर हम 4-5 उलाइचियां पीस के डालेंगे तोड़ा सा फिर्वाइशन जालेंग हमारा जटपट हल्वा तयार है ये टेस्ट में बिल्कुल चने के हल्वे की तरह होगा आप इसको बनाएं उमीद है आपने को पसंद आएगा आपने मुझे फिट्बैक दीजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अलाहाफिज